आज इस वीडियो में बात हम लोग करेंगे रेलवे से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को। जैसे कि पहला बात करेंगे जो रेलवे का जो डब्बा होता है उस पर कुछ नंबर लिखा होता है, उसका अर्थ क्या होगा, उसका मीनिंग क्या होगा। दूसरा बात करेंगे बोगी के सबसे लास्ट में आपका एल भी लिखा रहता है, उसका हिंदी क्या आपका होगा। फिर बात करेंगे इंडियन रेलवे का वर्ल्ड में कौन सा स्थान है, कितने डिवीज़न, कितने रेलवे भर्ती बोर्ड है, देश में सबसे लंबी दूरी तय करने वाली रेलगाड़ी कौन सी है भारत की, उसका नाम। तो एक एक करके पॉइंट को समझते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो रेलवे रेलवे का पितामह आपको बिल्कुल मालूम है जॉर्ज स्टीफेंसन, ठीक है। अब देखिए जो आपका बोगी होता है डब्बा, पहले तो डब्बा का वर्ड को समझते हैं, वागन होता है, W A G O N. आपने अक्सर देखा होगा बोगी में यानी कि बाहर में एक नंबर लिखा होता है, उस नंबर का अर्थ को बढ़िया से समझते हैं। देखिए एक से दो सौ के बीच में जो नंबर आपका होगा वो एसी कोच का होगा। एग्जाम्पल्स में समझिएगा, zero four zero five two एक मैंने डिजिट लिखा हुआ है। देखिए शुरू का दो अक्षर जो आपका होगा, दो डिजिट, वो आपका ईयर बताता है और बाद का आपका बताएगा कि एसी है कि स्लीपर है कि जनरल है। तो देखिए यदि zero four zero five two है तो जीरो फोर आपका क्या बताएगा, ईयर यानी कि साल बताएगा, यानी कि जीरो चार आपका क्या है, दो हज़ार चार में बना हुआ है और लास्ट में आपका फिफ्टी टू है तो एक से दो सौ के बीच में है, तो ये आपका क्या हो जाएगा, एसी कोच। तो जीरो फोर आपका ईयर बताएगा, शुरू का दो डिजिट और बाद का डिजिट जो आपका क्या बताएगा कि वो बोगी में एसी है, स्लीपर है या जनरल है। आई होप आप ये समझ गए होंगे zero four zero five two को। दूसरा आपका है कि 200 से 400 आपका स्लीपर हो जाएगा। जैसे देखिए मैंने एक लिखा हुआ है नंबर zero nine two zero eight, तो जीरो नाइन यानी कि दो हज़ार नौ और दो सौ आठ आपका क्या है, 200 से 400 के बीच में है, तो ये आपका क्या हो गया, स्लीपर। तीसरा बात करें तो 400 से 600 के बीच में यदि नंबर है तो वो आपका जनरल हो जाएगा। जैसे मैंने लिखा हुआ है कि one two four three two, तो 12 यानी कि 2012 में बना है और 432 क्या है आपका जनरल डब्बा है, ठीक है। नेक्स्ट बात करें चार नंबर 600 से 700 के बीच में चेयर कार। देखिए स्लीपर में ज़्यादा भीड़ हो जाता है तो फिर अलग से एक बोगी को रहता है उसमें, तो उसको क्या बोलते हैं, चेयर कार, यानी कि स्लीपर का भाई ही आप समझिए। तो उसका नंबर आपका रहेगा 600 से 700 के बीच, ठीक है। जैसे कोई नंबर मैं आपको बता रहा हूँ कि तेरह आपका छः सौ नब्बे, तेरह छः सौ नब्बे तो 2013 में बना हुआ है, 690 आपका रहेगा तो चेयर कार हो जाएगा। 700 से 800 के बीच में यदि आपका डिजिट हो तो सीटिंग कम लगेज होता है, यानी कि उसमें आधा लगेज होगा और आधा आदमी रहेंगे। ये दिव्यांगों के लिए होता है। जैसा कि नंबर पे ध्यान दीजिएगा बारह हजार सात सौ नब्बे है, तो बारह यानी कि 2012 में बना हुआ है, 790 है तो सीटिंग कम लगेज है, यानी शुरू का दो अक्षर आपका हो जाएगा क्या, ईयर, और बाद का आपका बताएगा कि क्या है वो। 800 से ज़्यादा होगा तो समझिएगा कि वो चिट्ठी, खाना या पेंट्री कार है। 800 से ज़्यादा यदि रहेगा कि चौदह 820। तो समझिएगा कि ये क्या है आपका चिट्ठी खाना या पेंट्री कार हो सकता है। वो सबसे लास्ट में आप देखेंगे एल वी, सबसे लास्ट में जब खत्म हो जाता है बोगी तो लिखा रहता है एल वी मतलब लास्ट व्हीकल, ठीक है। अब बात करते हैं अगले पॉइंट की, तो भारतीय रेल अमेरिका, रूस तथा चीन के बाद विश्व का चौथा सबसे बड़ा नेटवर्क है। आठवां आपका है कि भारतीय रेल अमेरिका, रूस तथा चाइना के बाद विश्व का चौथा सबसे बड़ा नेटवर्क है। नौ नंबर बात करें तो भारतीय रेलवे में 69 डिवीजन, जोनों की संख्या 18, रेलवे भर्ती बोर्ड 21 है। दस नंबर, देश में सबसे लंबी दूरी तय करने वाली रेलगाड़ी विवेक एक्सप्रेस है। विवेक एक्सप्रेस चार हजार दो सौ छियासी किलोमीटर डिब्रूगढ़ से कन्याकुमारी। समझ गए, 100 से 200 के बीच का जो नंबर होगा लास्ट का थ्री डिजिट तो आपका एसी हो जाएगा। 200 से 400 स्लीपर, 400 से 600 आपका जनरल, 600 से 700 चेयर कार, 700 से 800 सीटिंग कम लगेज, 800 से ज़्यादा आपका खाना पेंट्री कार या चिट्ठी का एलवी लास्ट व्हीकल होता है। तो इसे आप एक कॉपी में नोट कर लीजिएगा और जब भी आपको ये नंबर मिले तो आप समझ जाइएगा कि ये आपका एसी कोच है, स्लीपर है, जनरल है या चेयर कार है, ठीक है। और स्लीपर में आपका दो दरवाज़ा और जो जनरल डब्बा होता है उसमें तीन दरवाज़ा होता है, ये भी एक पहचानने का आपका है। जब भी आप जनरल बोगी देखिएगा उसमें तीन आपका दरवाज़ा होगा। तो ये रेलवे से संबंधित कुछ थोड़ी सी जानकारी थी जिसे मैंने सोचा कि आप लोगों से शेयर किया जाए। अब आप लोग अपने दोस्तों को बताइएगा, जितना से जितना हो सके शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा। ओके, धन्यवाद।